हेलो दोस्तों, SHAKTI PHARMA यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं CRPF ASI pharmacist non technical part four, जिसके अंतर्गत हम हिंदी और इंग्लिश के MCQ thirty six to fifty cover करेंगे, जो कि दोस्तों आपके एग्जाम में फिफ्टीन मार्क्स के आएंगे। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं हिंदी इंग्लिश के टॉप फिफ्टीन MCQ। Question number thirty six, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी शब्द है। तो दोस्तों चारों ऑप्शंस को देखिए और करेक्ट आंसर बताइए। तो दोस्तों कुछ लोग जल्दबाजी में ऑप्शन ए को करेक्ट कराते हैं, बट हमारा ऑप्शन ए सही नहीं होगा। हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। कंफ्यूज नहीं होना है, हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए उपयुक्त शब्द कौन सा रहेगा? ऑप्शन ए अभावग्रस्त, ऑप्शन बी अकिंचन, ऑप्शन सी दीनहीन एंड ऑप्शन डी महादीन। तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी अकिंचन। जिसके पास कुछ ना हो उसको क्या कहेंगे हम? अकिंचन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित वाक्य खंडों में से एक के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द है स्वयंसेवक। ऑप्शन ए सबकी सेवा करने वाला, ऑप्शन बी स्वयं की सेवा करने वाला, ऑप्शन सी अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला, ऑप्शन डी बिना वेतन के काम करने वाला। तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी यानी अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाले को हम क्या कहते हैं? स्वयंसेवक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थर्टी नाइन, प्रत्यक्ष शब्द का विलोम है, यानी प्रत्यक्ष का विलोम शब्द बताना है हमें। ऑप्शन ए अपरोक्ष, ऑप्शन बी परोक्ष, ऑप्शन सी सुंदर एंड ऑप्शन डी प्रत्यय। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी परोक्ष, यानी प्रत्यक्ष का उल्टा क्या होता है? परोक्ष। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस, अत्युक्ति में उपसर्ग है। तो दोस्तों सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए उस उपसर्ग क्या होते हैं। उपसर्ग किसी वाक्य के शुरुआती में लगने वाले शब्द उपसर्ग कहलाते हैं। ठीक है, जैसे कि ऑप्शन ए अधि, ऑप्शन बी दुर, ऑप्शन सी अति एंड ऑप्शन डी उन। तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी ऑप्शन सी अति। ठीक, जैसे कि एक एग्जाम्पल अगर हम आपको बताएं, जैसे कि है अनुचित, तो अनुचित में दोस्तों उपसर्ग क्या होगा? तो अनुचित में उपसर्ग होगा आपका अनु। ओके, समझ में आ गया होगा, यानी शब्द के शुरू में लगने वाले को हम उपसर्ग कहते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 41, मिठास शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग है? ऑप्शन ए मीठा, ऑप्शन बी ठास, ऑप्शन सी आस एंड ऑप्शन डी प्यास। तो दोस्तों सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि प्रत्यय क्या होते हैं। तो प्रत्यय दोस्तों वाक्य के अंत में लगने वाले शब्द को कहते हैं, जैसे कि मिठास, मिठास में लास्ट में क्या लग रहा है? आस। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो गया। ठीक है, अब इसका एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे कि दोस्तों इसका एग्जाम्पल लेते हैं हम आशीर्वाद। तो आशीर्वाद में प्रत्यय क्या होगा हमारा? बाद। ठीक, प्रत्यय हमारा बाद हो जाएगा। ठीक, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 42, स्वर तथा व्यंजन क्या है? तो ऑप्शन ए मात्राएं, ऑप्शन बी समास, ऑप्शन सी संधि एंड ऑप्शन डी ध्वनियाँ। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ध्वनियाँ, यानी स्वर तथा व्यंजन एक तरीके की ध्वनियाँ हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 43, fill in the blanks with an appropriate preposition. He knows how to play dash birds. तो दोस्तों बताइए यहाँ पे कौन सा वर्ड्स आएगा? तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी ऑन। यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों? यहाँ पे आ जाएगा हमारा ऑन। तो सेंटेंस क्या बन जाएगा? He knows how to play on birds. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Forty four, fill in the blanks with an article. तो India today needs dash Gandhi. तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी यहाँ पर क्या आएगा, ए। तो सेंटेंस बन जाएगा India today needs a Gandhi. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number forty five, choose from the following the word which is correctly spelled. तो करेक्टली स्पेल्ड कौन सा है हमारा, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी गैरेज। गैरेज हमारा करेक्टली स्पेल्ड है, बाकी सारी स्पेलिंग रॉन्ग है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number forty six, choose the correct antonym of the word feed from the following. तो फीड का एंटोनेम्स हमें बताना है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी स्टार्व। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number forty seven, that which can not be changed is. तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी इर्रिवोकेबल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number forty eight, complete the sentence with the appropriate word from the choices given below. तो सेंटेंस है हमारा which is the shortest, which is the shortest dash to. तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, route, R O U T E, route. तो हमारा सेंटेंस बन जाएगा which is the shortest route to Delhi. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number forty nine, bad blood means. तो option A a disease, option B unfriendliness and option C unwelcome relatives and option D impure blood. तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अनफ्रेंडलीनेस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Question number 50, choose the correct explanation of the idiom hand in hand. तो option A very intimate, option B mutual adjustment, option C close fight and option D close together. तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन ए वेरी इंटीमेट। दोस्तों आज हमारा Nontechnical Part कंप्लीट हो चुका है। दोस्तों यदि अभी भी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि आप जिस टॉपिक पर ज़्यादा कमेंट्स आएंगे मैं उसी टॉपिक पर नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा।